हम बात कर रहे हैं इजी ट्रिप की लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो 2% टक के अफसाइट के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिलिए लगातार गिरावट के बाद 28 की लेवल से स्टॉक ने बॉंस बैक कर दिया है हमने डिसकस किया था बाउंस बैक करता है तो 34 तक का जम दिखा सकता है और स्टॉक पर देखो उसी के आसपास नजार आ रहा है 34 के लेवल से रिजेक्शन के बाद बड़ी सेलिंग आई थी बड़ी गिरावट स्टॉक ने दिखाया था लेकिन अब देख सकते हैं यहां बायर सेक्टी होते नजार आ रहें बाइंग देखने के लिए मिलेए तो यहां से इस हाई का ब्रेक ओट 34-35 के level का breakout stock दिखा सकता है लेकिन थोड़ा सा हमको यहां इंतिजार करना है क्योंकि stock गिरावट में लगातार गिरावट दिखाई है अब अगर गिरावट आती है तो 32 immediate support है और नीचे की और major support है 28 का level जहां से bonds back किया है अब आने वाले trading damage जो इसका high 34-35 का level यहां तक का jump दिखा सकता है इसके resistance का काम करने वाला है तगड़ा resistance रहने वाला है rejection के बाद बड़ी गिरावट दिखाई है तो तगड़ा resistance रहने वाला है इसके high को break out करता है और इसके उपर closing दे जाता है तो वह इसी situation में easy trip का खेल पलट सकता है फिर next target 37 और इसके break out के बाद 38 से लेके 40 तक का भी jump easy trip दिखा सकता है अगर 34 का level 34-35 का level break out कर जाता है तो वह इसी situation में recovery दिखा सकता है 40 तक के भी फिर target देखने के लिए मिल सकते है वीडियो education purpose के लिए कोई बाद से लिया hold की सला नहीं है अगर आप ultimate account open करना जाते हो तो description में दीगई link से कर सकते हो